फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं UPSSSC द्वारा आयोजित एएनएम कैंडिडेट्स के लिए 9012 पदों पर official notification के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि UPSSSC ने एएनएम कैंडिडेट्स के लिए official notification जारी कर दिया है। मेरा नाम रजत और आप देख रहे हैं BOOSTER CAREER POINT। चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, UPSSSC ने एएनएम कैंडिडेट्स की 9212 पदों पर वैकेंसी के लिए official notification जारी कर दिया है। ये नोटिफिकेशन आप आसानी से UPSSSC की साइट पर जाकर देख सकते हैं। यहाँ जब आप UPSSSC की साइट पर पहुँचेंगे तो आप स्क्रॉल करके नीचे आइए और नीचे आके आप देखिए नोटिफिकेशन बार पे। नोटिफिकेशन बार पे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा जिसमें आपको आयोग द्वारा मार्च 2022 तक आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का प्रस्ताव नोटिफिकेशन दिखेगा। उस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको एक पीडीएफ मिलेगा। उस पीडीएफ में आप देखेंगे नंबर 6 पर प्रारंभिक परीक्षा परिणाम के उपरांत प्रकाशित विज्ञापन में आप देखेंगे तो कहने का मतलब कि पीईटी एग्जाम के बाद मुख्य परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। कहने का मतलब कि इन वैकेंसीज को देने के लिए PET EXAM देना ज़रूरी है। फ्रेंड्स, PET EXAM के पैटर्न और सिलेबस के ऊपर हमने एक पूरा वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जानकारी के लिए आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। अभी तक हम देख रहे थे कि PET EXAM cancel हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ऐसा कोई भी अंदेशा हम नहीं लगा पा रहे हैं कि PET EXAM होगा या नहीं। इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको PET EXAM देना ही है। PET EXAM देने के बाद ही आपका मेरिट बनेगा और इस मेरिट के अकॉर्डिंग आप एएनएम वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ ये official notification कैसे है, इसको देखने के लिए आप स्क्रॉल करके नीचे आइए और यहाँ पर देखेंगे आप कि इस आयोग के कुछ ऑफिसर्स के साइन आपको दिख जाएंगे, जिससे ये नोटिफिकेशन ऑफिशियल बनता है। PET EXAM जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि 20 अगस्त से होने वाला है और 20 अगस्त को PET EXAM आप देंगे तो सितंबर में कभी भी आपका एग्ज़ाम का रिजल्ट आ सकता है। जैसे ही एग्ज़ाम का रिजल्ट आएगा उसके बाद में आप एएनएम वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसा भी आपका मेरिट आए उसके अकॉर्डिंग।
तो सितंबर के बाद से ही आप ANM vacancies के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो ANM vacancies के लिए आप फॉर्म डालेंगे वो अक्टूबर से डालना शुरू कर सकते हैं। ANM vacancies का एग्ज़ाम नवंबर में होगा। नवंबर में एग्ज़ाम देने के बाद रिज़ल्ट कभी भी आ सकता है और उस रिज़ल्ट के अकॉर्डिंग ही पोस्ट अलॉट होंगी। एग्ज़ाम को फ्रेशर और एक्सपीरियंस्ड दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। जहां पर एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट को हो सकता है कि आगे चल के कुछ रिजर्वेशन मिले। जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि ये परमानेंट वैकेंसीज़ हैं और परमानेंट वैकेंसीज़ में जो सैलरी का क्राइटेरिया रखा गया है वो लगभग बत्तीस हज़ार से शुरुआत है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज के वीडियो में इतना ही। ये नोटिफिकेशन आप जल्दी से जल्दी देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और PET EXAM की तैयारी करिए। Thank you.